हेलो दोस्तों, Meer home kitchen में आज ban rahi hai chane daal की एकदम नई तरीके की sabji। chana daal तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार आप इस तरीके से बनाकर देखिए, आपको बेहद पसंद आएगी। वैसे तो ये हमारी दादी नानी की परसों पुरानी sabji है, जिस तरीके से वो बनाती थी उस तरीके से भी हमें काफ़ी पसंद आती थी। अब हमारी बनाने का तरीका काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है, लेकिन आज हम जो तरीका आपको बताएंगे वो भी आपको काफ़ी पसंद आएगा। video achcha लगे video को लाइक शेयर channel को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कप chana daal ली है, जिसे मैंने दो घंटे पहले भिगो दिया था और अब ये काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। आप इसे गर्म पानी में भी भिगो सकते हैं, एक घंटे में ही आपकी जो दाल है वो भीग कर तैयार हो जाती है। तो चलिए इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। ग्राइंड करने के लिए हम एक लेंगे ग्राइंडिंग जार और उसमें हम इस दाल को डाल देते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन लहसुन की कलियां। अगर आप खाते हैं तो डाल सकते हैं, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। दो हरी मिर्च डालेंगे, छोटा सा एक अदरक का टुकड़ा छोटे छोटे पीसेस में कट करके डालेंगे। और अब हम इसमें पानी कम से कम ऐड करेंगे और चलिए इसे ग्राइंड कर लेते हैं। दाल पीसकर तैयार हो चुकी है और मैंने यहाँ बहुत ही कम पानी का इस्तेमाल किया है और दाल पीसकर तैयार कर लिया है। कम पानी में दाल पीसने में दिक्कत होती है, उतना ही हमारी पकौड़ी जो है अच्छे से बनकर तैयार होती है। तो इसे हम निकाल लेते हैं एक मिक्सिंग बाउल में और एक चम्मच नमक डालेंगे, दो से तीन हरी मिर्ची बारीक चॉप करके, दो बड़े साइज का प्याज लिया है जिसे बारीक चॉप कर लिया है और ढेर सारा हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। और चलिए अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें कोई मसाला ऐड नहीं करेंगे। और यहाँ हमारी दाल अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हम रखेंगे गैस पर पानी, कढ़ाई में या फिर भगोने में आप पानी रख दीजिए। और अब एक छेद वाली थाली या फिर परात ले लीजिए, इसे आप थोड़ा सा घी या फिर तेल से इसे थोड़ा सा ग्रीस कर लीजिए ताकि हम इस पर पकौड़ी बनाएं और वो आसानी से उतर सके। तो चलिए पानी में उबाल आ चुका है और अब हम इस परात को रख देते हैं पानी के ऊपर और पकौड़ी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ हम पकौड़ी छोटी बड़ी अपने हिसाब से बना सकते हैं। इन पकौड़ियों से नाश्ता और सब्जी बनकर तैयार होती है। अगर आप सब्जी बना रहे हैं तो फिर आप छोटी-छोटी पकौड़ियाँ बनाकर तैयार करें। तो चलिए देख सकते हैं आप, हमने जो पूरी परात में पकौड़ी बना दी है और अब हम इसे ढक देते हैं, दस मिनट के लिए स्टीम होने देते हैं। और दस मिनट हो चुके हैं, एक बार हम इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। और चलिए अब हम इन्हें पलट देते हैं। पलटने के बाद पाँच मिनट हम इन्हें फिर से ढककर पका लेते हैं। और बस इसी तरीके से हमें सारी पकौड़ियाँ बनाकर तैयार करनी है। और अब आप देख सकते हैं पाँच मिनट हो चुके हैं और पकौड़ियाँ बनकर तैयार है। इन्हें हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और चलिए इनके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। अब हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और इसमें हम दो टमाटर रफली काट कर डाल देते हैं। यहाँ आप प्यूरी भी डाल सकते हैं या फिर आप टमाटर को चॉप करके भी डाल सकते हैं। एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा लेंगे जिसे हम दो तीन पीसेस में कट करके डालेंगे। छः से सात लहसुन की कलियां लेंगे और चलिए इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो इसकी प्योरी बनाकर हम साइड पे रख देते हैं। और अभी आप देख सकते हैं पकौड़ियाँ जो हमारी सारी बनकर तैयार हो चुकी हैं।
और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर कढ़ाई चढ़ा देते हैं और तेल डाल देते हैं। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा और तीन से चार डालेंगे तेज़ पत्ता। इन्हें हम अच्छे से चटकने देंगे। अब हम इसके बाद लेंगे दो बड़े साइज के प्याज रफली चॉप करके और इसे भी हम डालने के बाद अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो चलिए आप देख सकते हैं प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। अब हमने जो प्यूरी बना कर रखी थी टमाटर की उसे डाल देते हैं और चलिए उसे लगातार इसी तरीके से चलाते हुए एक दो मिनट के लिए पका लेते हैं। और अब हम इसे ढककर थोड़ा सा पकाएंगे। तो चलिए ढककर पकाते हुए हमें दो मिनट हो चुके हैं और अभी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से पक चुका है मसाला। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर और एक चम्मच ही हम यहाँ धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच भुना पिसा जीरा डालेंगे।
और चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम यहाँ डालेंगे आधा चम्मच नमक। नमक आप ध्यान में रखते हुए डालें क्योंकि हमने पकौड़ियों में भी नमक डाला था।
अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। जिस ग्राइंडिंग जार में हमने दाल को पीसा था उसमें थोड़ी दाल लगी है, उसी में हम थोड़ा सा पानी डालकर इस मसाले में डाल देते हैं। इससे हमारा मसाले का कलर भी अच्छा हो जाता है। और चलिए इसे ढक देते हैं और ढककर हम मसाले को अच्छे से भून लेते हैं।
और अब हम इस मसाले को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं मसाला काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। और अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं दो कप पानी ऐड कर रही हूँ। यहाँ आपको कितनी ग्रेवी वाली सब्जी बनानी है आप उसी के हिसाब से पानी ऐड कर दीजिए और ढककर इसे एक उबाल आने तक पकाएंगे। तो यहाँ उबाल आ चुका है। अब हम इसमें पकौड़ियाँ डालेंगे और अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे। तो चलिए इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ढककर अब हम इसे पाँच मिनट तक स्लो गैस पर पकाएंगे। तो चलिए इसे ढक देते हैं और यहाँ हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं और सब्जी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और चलिए अब हम इस सब्जी में डाल देते हैं काफ़ी सारा हरा धनिया और इसका लुक काफ़ी ज़्यादा हद तक बढ़ा देते हैं। तो हरा धनिया डालने के बाद एक बार अच्छे से फिर से हम इसे मिक्स कर लेते हैं और चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं एक सर्विंग बाउल में और इसे सर्व कर लेते हैं।
तो कैसी लगी आपको आज की ये chana daal ki sabji, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा, तभी हमें पता चलता है कि हमारी वीडियो आपको कैसी लग रही है। फिर मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ढेर सारा एंजॉय कीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। Bye and take care.